Good morning fifth class students. हमने लास्ट क्लास में, लास्ट वीडियो में आप लोगों को chapter three revision exercise question first second third addition subtraction multiplication की प्रॉब्लम्स सॉल्व करवाई थी। आप लोगों ने ये प्रॉब्लम्स सॉल्व कर ली हैं और होमवर्क में आप लोगों ने सॉल्यूशन भेजे हैं, एकदम सही है। कुछ लोगों को अगर प्रॉब्लम है तो वो हमसे बात कर सकते हैं, तो हम उनको उनसे रिलेटेड सॉल्यूशन एक्सप्लेनेशन और प्रोवाइड करा देंगे। Question four, divide the following numbers. Okay, so हमें डिवाइड करना है, डिवाइड करना है two lakh four thousand nine hundred twelve को एट से। Okay, two lakh four thousand nine hundred twelve. Okay, divide करेंगे एट से। अभी आपने मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन सब्ट्रैक्शन में क्या देखा था कि आप जो आपका राइट मोस्ट जो डिजिट होता है, वंस डिजिट, वहाँ से ही हम प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। एडिशन भी, आपका सब्ट्रैक्शन भी और मल्टीप्लिकेशन भी। पर डिवीज़न की प्रोसेस है ये तीनों से हटके है। इसको हम यहाँ जो आपका लेफ्ट मोस्ट जो सबसे लास्ट प्लेस होता है लेफ्ट मोस्ट, वहाँ से इसको स्टार्ट करते हैं। यहाँ इस नंबर में लेफ्ट मोस्ट प्लेस है आपका लैख के डिजिट का। लैख पर, लैख के डिजिट पर क्या है, टू। तो हम देख रहे हैं कि टू छोटा है, एट बड़ा है, तो टू डिवाइड नहीं हो सकता एट से, तो हम एक नेक्स्ट डिजिट को और इसमें शामिल करते हैं। नेक्स्ट टेन थाउजेंड का डिजिट जीरो है, इसको टू के साथ शामिल करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ट्वेंटी। अब एट से डिवाइड हो सकता है, कितने टाइम डिवाइड होगा, एट टू जा सिक्सटीन, टू टाइम ये कम्प्लीटली डिवाइड हो रहा है सिक्सटीन। इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे आप, जीरो से सिक्स सब्ट्रैक्ट नहीं होगा तो यहाँ से वन बरो करेंगे तो ये टेन हो जाएगा, टेन माइनस सिक्स को फोर मिलेगा। यहाँ से बरो करने पर आपको वन बचा है तो वन से वन सब्ट्रैक्ट करेंगे कुछ नहीं, जीरो लिख सकते हैं या ऐसा क्रॉस का सिंबल लगा सकते हैं। आप नेक्स्ट डिजिट को यहाँ पे लेकर आएंगे इसका पेयर करने के लिए, that is four. Forty four से आपको एट को डिवाइड, फोर्टी फोर को डिवाइड करना है एट से, तो एट फाइव ज़ा फोर्टी। ओके, यहाँ इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो फोर से जीरो सब्ट्रैक्ट करना है तो फोर ही रहेगा, फोर से फोर सब्ट्रैक्ट होगा तो जीरो आएगा। नेक्स्ट डिजिट लेकर आते हैं फोर्टी नाइन, एट सिक्स जा फोर्टी एट।
अब यहाँ नाइन से एट सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपको वन मिलने वाला है। फोर से फोर सब्ट्रैक्ट करेंगे कुछ भी नहीं बचेगा। नेक्स्ट नाइन आफ्टर नाइन क्या है, वन, वन लेकर आएंगे। इलेवन, एट वन जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन इलेवन से बड़ा हो जाएगा तो वन टाइम ही डिवाइड होगा। एट वन जा एट, इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे, इलेवन माइनस एट को थ्री रिमाइंडर आएगा। नेक्स्ट डिजिट लेकर आएंगे टू, थर्टी टू हो गया, एट फोर जा thirty two, thirty two subtract करेंगे तो आपको okay. Next one lakh fourteen thousand six hundred ninety six, इसको डिवाइड करना है एटीन से। आपका डिविडेंड है one lakh fourteen thousand six hundred ninety six, divisor है एटीन, एट डिवाइजर में टू डिजिट्स हैं तो यहाँ भी हम टू डिजिट्स से इसको, अ, डिवाइड करेंगे। इसको इलेवन आ रहा है, इलेवन से एटीन डिवाइड नहीं हुआ क्योंकि इलेवन छोटा नंबर है। इलेवन से एटीन, सॉरी एटीन से हम इलेवन को डिवाइड नहीं कर सकते क्योंकि इलेवन छोटा नंबर है, तो हम एक और डिजिट ले लेंगे फोर, अब आपका जाएगा वन हंड्रेड फोर्टीन। तो इसको डिवाइड करना है हमको, एटीन फाइव जा नाइन्टी, एटीन सिक्स जा हंड्रेड एंड एट, क्या मिलेगा आपको हंड्रेड एंड एट। यहाँ अगर आपको एटीन का टेबल नहीं भी आता है तो आप यहाँ पे राइट कर सकते हैं eighteen into one eighteen, eighteen into two thirty six, eighteen into three, three eight जा twenty four, two carry, three one जा three plus two five, fifty four, eighteen into four आपका seventy two, eighteen into five ninety, eighteen into six hundred and eight, eighteen into seven hundred and twenty six, eighteen into eight hundred and forty four. इस तरह आप जिस जो भी आपको डिवाइज़र रहता है उसका रफ वर्क में मल्टीप्लाई करके आप देख सकते हैं। यहाँ पर सिक्स टाइम डिवाइड हो रहा है, उसको सब्ट्रैक्ट करेंगे, फोर से एट सब्ट्रैक्ट नहीं होगा, वन बरो करेंगे तो यहाँ पर जीरो हो जाएगा। ये फोर्टीन से एट सब्ट्रैक्ट करेंगे सिक्स, जीरो से जीरो सब्ट्रैक्ट करेंगे जीरो आएगा, वन से वन सब्ट्रैक्ट करेंगे जीरो आएगा। यहाँ आपका आया सिक्स, लेकर आएंगे आप सिक्सटी सिक्स, वन डिजिट ही आपको यहाँ लेकर नीचे लेकर आना है।
एट्टीन से अब सिक्सटी सिक्स करेंगे तो आपको मालूम है कि यह सेवेंटी टू और थर्टी सिक्स के बीच का नंबर है, तो ये फिफ्टी फोर थ्री टाइम डिवाइड होगा। Fifty four, six minus four two, six minus five one. Okay, अब आपको ट्वेल्व, आपको यहाँ पर जो भी नंबर मिलता है वह हमेशा डिवाइजर से छोटा होना चाहिए। यदि बड़ा है तो हमने कहीं गलती कर ली है। नेक्स्ट लेके आएंगे hundred and twenty nine, hundred and twenty nine, hundred and twenty six के नियर अबाउट है। So how many seven time divide होगा। यहाँ nine minus six three, two minus two zero, one minus one zero. यहाँ आप जीरो भी रख सकते हैं और यदि लास्ट तक जीरो आ रहे हैं तो आप यहाँ पर रख सकते हैं। ओके, आप जीरो की प्रैक्टिस ही रखें, उससे दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट है सिक्स, टू टाइम डिवाइड हो रहा है, एटीन टू जा थर्टी सिक्स। ओके, तो आप लोगों को ऐसे ही क्वेश्चन नंबर थर्ड की प्रॉब्लम सी और डी सॉल्व करनी है। सी और डी आपको एज ए होमवर्क सॉल्व करनी है। यहाँ फिल इन द ब्लैंक्स में देखिए ये दो नंबर्स को आप ऐड कर रहे हैं तो इस तरफ यहाँ पे वन नंबर तो वही रिपीट किया हुआ है, तो सेकंड नंबर भी वही रिपीट होगा। ये जो प्रॉपर्टी है इसमें देखिए ए प्लस बी अगर हम रखें तो ये हो गया बी प्लस ए। यहाँ पे हम five lakh thirty four thou thirty one thousand seventy four में क्या नंबर ऐड करेंगे हमको वही नंबर मिले, तो सिर्फ जीरो ऐड करने पर वही कवर मिलते हैं। जैसे वन में आप जीरो ऐड करते हैं वन आता है, टू में जीरो ऐड करते हैं टू आता है। ऐसे ही किसी भी नंबर से जीरो को सब्ट्रैक्ट करने पर भी वही नंबर मिलता है हमको। किसी भी नंबर में जीरो को ऐड करने पर या सब्ट्रैक्ट करने पर उसकी वैल्यू में कुछ भी अंतर नहीं आता है, वही वैल्यू रहती है। ओके, अब हम इस नंबर से क्या सब्ट्रैक्ट करें कि हमको जीरो मिले, हम सेम नंबर को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमको जीरो मिलता है। ओके, ध्यान रखेंगे आप, जैसे वन से हम वन को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो जीरो मिलता है, टू से टू सब्ट्रैक्ट करते हैं, थ्री से थ्री सब्ट्रैक्ट करते हैं, वैसे ही ये जो नंबर दिया हुआ है सेम उसी नंबर को हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमको जीरो मिलेगा। अब यहाँ पर हम यहाँ पर हमारा आंसर है two lakh forty six thousand eight hundred two. सिर्फ यहाँ जीरो सब्ट्रैक्ट करना है तो हमारा वही नंबर, sorry, two lakh forty six thousand eight hundred two, इस नंबर से यदि हम जीरो को सब्ट्रैक्ट करते हैं तो तभी हमको वही नंबर मिलेगा। Okay, next remaining problem of this exercise and problem six, simplify. इसको आप लोगों को सेल्फ सॉल्व करनी है। इसका हम क्वेश्चन आपको first sorry question C solve करके दिखा देते हैं। क्वेश्चन सिक्स का सी, प्रॉब्लम सी हम यहाँ सॉल्व कर देते हैं आप लोगों को। ए कंपैरेटिवली इजी है, यहाँ पे हम सी सॉल्व करते हैं। सी में प्रॉब्लम क्या लिखा हुआ है आप लोगों को ध्यान से देखना है। Six lakh seventeen thousand one hundred seventy four से माइनस करना है four lakh twenty five thousand three hundred seventy two और इसमें ऐड करना है two lakh eighteen thousand three hundred sixty three, three hundred sixty three. Okay, so आप लोगों को ध्यान रखना है कि एडिश प्लस प्लस वालों को ऐड कर लेना है, माइनस माइनस वालों को ऐड कर लेना है। अब यहाँ पे हम six lakh seventeen thousand one hundred seventy four, two lakh eighteen thousand three hundred sixty three इनको ऐड कर लेंगे, फिर इसको सब्ट्रैक्ट कर लेंगे। Four minus three one, seven minus six one, one से थ्री सब सॉरी ऐड करना है, okay sorry, four plus three seven, seven plus six thirteen, three here one carry, three plus one four plus one five, seven plus eight fifteen, five here one carry, one plus one two plus one three, six two eight. अब इससे आप सब्ट्रैक्ट कर देंगे four lakh twenty five thousand three hundred seventy two. Seven से टू सब्ट्रैक्ट होगा फाइव, थ्री से सेवन सब्ट्रैक्ट नहीं होगा वन बरो करेंगे, यहाँ फोर रहेगा, यहाँ थर्टीन हो जाएगा, थर्टीन माइनस सेवन सिक्स, यहाँ फोर से थ्री सब्ट्रैक्ट करेंगे वन, फाइव से फाइव सब्ट्रैक्ट करेंगे जीरो, थ्री से टू सब्ट्रैक्ट करेंगे वन, एट से फोर सब्ट्रैक्ट करेंगे आपका आएगा फोर। तो आपको ध्यान रखना है ऐसे ही जी प्रॉब्लम भी मैं आप लोगों को टू ए सब्ट्रैक्ट करने को दिया हुआ है, तो या तो आप इसको पहले इसको सब्ट्रैक्ट कर लें फिर इसको सब्ट्रैक्ट कर लें, या फिर इन दोनों को ऐड करके फिर एक साथ सब्ट्रैक्ट कर लें। Okay, you have to complete this homework. Bye.